अब लास्ट चेप्टर थर्ड इस कांटिनियू अब इस सेकेंड वीडियो को शुरू करते हैं और इसमें हुम जानेंगे हिस्ट्रीज आफ देली सुल्तान्स तो देली सुल्तानों की क्या हिस्ट्री रही है वी गैदर इंफॉर्मेशन वी गैदर इंफॉर्मेशन अबाट देली सुल्तान्स फ्रॉम बैरियस सोर्सस तो अलग अलग सोर्सस से हमें देली सुल्तान्स की जानकारी मिलती है जैसे इंस्क्रिप्शन से कोईंस से आर्किटेक्चर एंड रिटन अकांट्स आप दा टाइम उस समय के जो लेखा थे लेख के ãyित सुल्तान कोई हीं दि डेली सुल्तान की जैनकारी मिलती है तरटेन ड़्रिप्शन अीदर काम से टारीख है एक लाट मेंशन अन्हिस कब मेर्णित होता है इंग्लिज कर जाता है तेभाड देली काता थे देली सुल्तान्स कैसे लिखे जाती थी पर्सीन लेंगुज में अश्व हुआ आइड़न सुल्टा तो यइंख पर्सेन लेंगुज सेुल्ट सुल्टनत सबेंगुज खरनिकलः मैं होते थे, intelligent होते थे, such as secretaries, administrators, poets और courtiers, यह सभी विद्वान होते थे, prominent among the authors are chronicles of the time, तो इनमें prominent important मैं कौन-कौन थे, फकीर ए, मुदब्बिर, मिनाज स्राज, या दुन बरनी, यह famous लोग थे, the chronicles narrated contemporary events, तो यह chronicles contemporary events को narrate करते थे, उस समय की जो कहानी होती थी, जो घटना चल रही है, कंटो उसको narrate करते थे, बताते थे, but the तवारीक written by them might have been influenced by the following factors, तो उनके दोर लिखे गे, तवारीक कुछ factors से प्रभावित होती थी, influenced होती थी, अब देखते हैं, कौन कौन से factors थे, the authors lived in cities, cities में रहने वाले authors, mainly in Delhi, they seldom lived in blazes, तो भी बहुत कम गाउं में रहा करते थे, वो सहर में रहने वाले अथर्स रहा करते थे, अथर में इसका होता है, लिख़़ग का, getting rewards from the सुल्तान से रिवार्ड लेना, एक primary objective of writing the history, हिस्ट्री लिखने का primary odysh बन गया था, रिवार्ड लेना, the authors considered the social order based on birthright, तो authors उस social order के आदार पर consider किया जाते थे, birthright के आदार पर, gender distinctions के आदार पर as ideal, they advise the sultans to preserve it, तो भी सुल्तानों को advise भी दिया करते थे, अब next point वे श्ट्री ने माग बढ़ते हैं, सरके लाब justice क्या होता था, in their writings, the chronicles often stressed the importance of just rule, तो उनकी writings में जो chronicles होते थे, chronicles जो लिखने वाला परसन है, chronicles, अक्सर just rule के बारे में stressed करते थे, बताते थे, this is evident from the concept of the circle of justice, ये circle of justice का एक प्रूब भा करता था, प्रोपॉंडड़ भाई ही, फकीरे मुदब्ब्बिर, जो फकीरे मुदब्ब्बिर के द्वारा प्रूपोज्ट होता था, he felt that the survival of kings, उन्होंने कह वे सुसक्या राजाओं का survival होना, soldiers का, peasants का, बर्ज, interconnected, इन सबका relation एक interconnected था, he explained that king cannot survive without soldiers, उन्हें ये भी लिखा गया कि king soldiers की बना survive नहीं कर सकते, and soldiers cannot live without salaries, और soldiers भी salaries की बना नहीं रह सकते, soldiers are paid salaries from the revenue collected from peasants, तो peasants से मिलने वाले revenue से soldiers को salary दी जाती था, but peasants can pay revenue only when they are prosperous and happy, तो peasants तभी revenue दे पात, revenue क्या होता है, career tax, जब वो खुस होंगे और progress करेंगे, and a peasants prosperity can be insured only, और farmers की prosperity किस से insured हो सकती थी, when the king promotes justice, जब राजा न्याय करता था, and good governance, अच्छी governance करता था, so in the continuity of the circle of justice, the king plays an important role, तो इस तरह सरकलाब justice की continuity बना रिखने के लिए, राजा का रोल important होता था, अब रजिया सुल्तान जो पहली महला सा सकती, 1236 से 40 की भी उसके बारें पढ़ना है में, तो सुल्तान इल्तुत्मिस की डाटर, रजिया अर्वाज, रजिया ने अपने इंस्क्रिप्शन में ये मेंशन किया है कि वो सुल्तान इल्तुत्मिस की डाटर थी, बट अने दर कुई ना आप दा टाइम रुद्रम देवी उसके समय के दूसरी राइन रुद्रम देवी आप दा काक्टिया डैंस्टी आप बारंगल डिडिड नाट डिस्क्लोज हर रियल आइडेंट्टी तो वो अपनी रियल आइडेंटी डिस्क्लोज नहीं कर पाई, उसने यह बहाना किया कि वो एक मैन थी, आपके देखते हैं, सिंस दा रूलिंग क्लास, जब की देखिए, रूलिंग क्लास, एड डैट टाइम, सपोर्टेड जेंटर डिस्टिंक्संस, जो रूलिंग क्लास थे, जो सासक वर्व था, वो जेंटर बेगवाओं को सपोर्ट क लिए, बिन्नाज इसराजवाज आल्सों अगेंस, सल्तान, तो मिन्नाज इसराज भी सुल्तान के रूप में विमिन के सासन के अगेंस्ट था, एडिक रजिया को महल men were supposed to be subordinate to men जिन में women को men से छोटा माना जा रहा है ultimately रजियवाज removed 1240 और इस भेदबाव के वज़े से कि महलाओं को यादकार ना दिया जाया और रजिया को 1240 में हटा दिया गया